फिल्मी जगत एक ऐसा जगत यहां पर आप सभी को एंटिटेन करते हुए नजर आते हैं बॉलिवुट के तमाम सितारे यहां पर हर कोई अपनी किस्मत को आजमाना चाहता है एक्टिंग हो डैंसिंग हो या फिर सिंगिंग हर किसी टेलेंट को यहां पर पहचान मिल जाती है फिल्मी दुनिया एक ऐसी दुनिया है यहां से ऐसे कई लोगों ने पहचान पाई है और आप सभी की दिलों पर राज भी कर रहे हैं लेकिन अगर हम बात करें गुजरे जमाने की तो गुजरे जमाने में भी ऐसी कई एक्टरस और एक्टरस थे जिन्होंने हमेशा ही आप सभी को एंटर्टेन किया भले ही इस दुनिया में नहीं रहे हैं कुछ सेलेब्रिटीज लेकिन आज भी उनकी दमदार एक्टिंग उनकी फिल्मों के जरीए आपको देखने को मिलती है वहीं आज किस खास रिपोर्ट में हम आपको बताने जा रहे हैं बॉलिवुट की एक और खूपसुरत अदाकारा के बारे में जिन्होंने अपने दौर में कई सुपर हिट फिल्में दी जैसा कि आप सुभी जानते हैं कि हर स्टार की प्रोफेशनल लाइफ से हट कर उनकी पर्सनल लाइफ की कहानी भी होती है उनकी पर्सनल लाइफ को लेकर वो हमेशा ही सुर्खियों में आही जाते हैं कई बार विवादों में भी फस्ते हुए नजर आते हैं और ऐसा ही कुछ हुआ एक और ऐसी खूबसुरत अदाकारा के साथ तो चलिए फ्रेंड्स बताते हैं आपको लेकिन आगे बढ़ने से पहली कीजिए आप चैनल को सब्सक्राइब और वैल आइकन को जरू दबाए जानकारी के लिए आपको बता दे कि फिल्मों में अपनी एक्टिंग से ज़्यादा हेर स्टाइल के लिए जानी जाने वाली एक्ट्रस साधना सिवदासनी की बात करते हैं जिन्होंने 60 और 70 के दशक में करोड़ों दशकों की दिलों पर राज किया साल 1960 में उनकी फिल्म लव इन शिमला रिलीज हुई थी और फिल्म तो हिट हुई थी साथ ही साथ इस फिल्म से साधना का हेर स्टाइल भी काफी फेमस हो गया था कितना ही नहीं इस फिल्म से उनका हेर स्टाइल साधना कट के नाम से मशूर हो गया ऐसे मैं साधना के उस हेर स्टाइल को साधना कट के नाम से जाना जाता है तो वहीं ज़ादा तर जब भी उनकी फिल्में आती थी तो उनका यहरिश्टायल देखकर सभी उन पर मोहित हो जाते थे और उनकी दमदार एक्टिंग के साथ साथ उनकी खूपसूरती उनकी खूपसूरत इस्माइल के लिए वो जानी जाती थे वेल फ्रेंड्स ये तो साथना की दमदार एक्टिंग की बात हुए लेकिन जब वो इस दुनिया को अलविदा कह कर गई तो मानो हर जगा पर शोक की लहर दोड़ पड़ी थी उन्होंने अपने करियर में कई सुपर हिट फिल्में दी थी लेकिन अगर हम बात करें उनकी परसनल लाइफ की तो परसनल लाइफ को लेकर भी वो काफी विवादों में रही ऐसी कई संगर्शों का उन्होंने सामना किया हर किसी की जिन्दगी में उतार चड़ाफ तो आते देखे हमारी खास रिपोर्ट साधना अपने माता-पिता की एकलौती संतान थी आठ साल की उम्र तक उनकी मा ने उन्हें घर में ही सिक्षा दी थी ऐसे में उनके करियर ने समय समय पर करवट भी और उनकी सफलता को एक उचाई पर पहुंचाया बता दें आपको कि उनकी शादी मश्यूर निर्देशक आर क नयर से हुई थी जो उनसे उम्र में काफी बड़े थे लेकिन साधना के माता-पिता इस शादी के लिए पूरी तरीके से राजी नहीं थे साधना की कोई संतान भी नहीं हुई थी लेकिन आपको ये भी बता दें कि वो दौर जब आया जब आर की नयर इस दुनिया को अलव वहिदा कहकर चले गए ये दौर उनके लिए बेहदी दर्दनात था इस दौर से गुजरते हुए साधना ने आगे की जिंदी अपनी अकेले ही बताई वहीं खबरों के मुताबिक ये भी आया सामने कि उन्होंने एक्ट्रस वहिदा रह्मान आशा पारेक और नंदा के साथ अपना अच्छा संपर्ग बनाई रखा लेकिन अपनी चचेरी बहन बभीता से दूरी बनाई रखी थी जिहां बभीता कपूर भी बॉलिवूट की पॉपलर एक्ट्रस में एक गिन्यजाती थी बभीता कपूर भी उस दौर की फैमस का नया लुक जब सामने आया तो साधना कट के नाम से मश्यूर हो गया इस फिर्म का निर्देशन आर के नईयर नहीं किया था तरसल साधना का माँ था बहुत ही चोड़ा था और उसे छिपाने के लिए बालों को ऐसा कट दिया गया था लेकिन आगे चल कर उनका ये हेरिस्ट स्टाइल को काफी पसंद भी करने लगी थे लेकिन आपको ये भी बता दें कि साधना ने अपनी जिंदिगी में कई उतार चड़ाब देखे यहां पर एक और फिल्मों में इतनी फैमस हो गई थी तो वहीं दूसरी और साधना से जुड़ी ऐसी कई बातें सामने आई जिहा साधना ने राजकपूर और नर्गिस की सुपर हिट फिल्म स्री 420 में कैमी रॉल किया था इस फिल्म का गाना मुर्मुर के ना देख मुर्मुर के साधना कोरस गल में नजर आई थी खबरों की माने तो इसी गाने की शूटिंग के वक्त साधना और राजकपूर के बीच कि सजग रहती थी और वो अक्सर अपने बालों का ध्यान भी रखा करती थी और साधना की यही बात राजकपूर को बिल्कुल पसंद नहीं आती थी इसके लिए उन्होंने कई बार साधना को ऐसा करने से भी रोका राजकपूर की उन्होंने एक बार नहीं सुनी जब कि ये बात साधना को बहुत बुरी लगी जिसके तुरंद बाद वो शूटिंग छोड़कर ही चली लेकिन आपको ये भी बता दें कि कई सालों तक साधना ने राजकपूर के साथ काम नहीं किया फिर छे साल बाद फिल्म आई दूला दुलन फिल्म में साधना और राजकपू फिल्मों में काम किया धा लेकिन उन्की ज्यादातर किरदारों को दर्शकों ने काफी पसंद किया उन्होंने अपनी फिल्म करियर में कई पॉप्लर कई सुपर-hit फिल्म में और इन्ही फिल्मों के जरीए उन्होंने पहचान बना ली थी, वहीं आपको ये भी बता दें कि साधना भले ही इस दुनिया में नहीं है, लेकिन उनका हेर स्टाइल आज भी लोगों के दिलों को छू लेता है, बता दें आपको, साधना के बारे में जब उन्होंने आशापा वहीं साधना ने अपने स्टाइल के जर्ये लोगों के दिलों में पहचान मना ली थी साधना ने यहां पर एक सिंधी फिल्म अबाना में काम किया था यह फिल्म 1958 में रिलीज हुई थी और उस वक्त साधना की उम्रती 17 साल साल 2002 में आईफा ने Lifetime Achievement Award उन्हें दिया और ऐसे में यहां पर साधना के बारे में अगर बात की जाए तो साधना ने फैशन डिजाइनर और राजनिता शाइनी एंसी के लिए चैरिटी फंक्शन में रैम किया था उनके साथ स्टेज पर नजर आए थे रणवीर कपूर जिस उन्होंने अपनी जानमाल का खत्रा बताते हुए पुलिस से इफाज़त भी मांगी थी ऐसे में यहां पर साधना के बारे में बात की जाए तो साधना को आप इन तस्वीरों में देखी रहे होंगे कि वो पेहद ही खूबसूरत देख रही है जिहां आपको बता दें साधन एक गंभीर बिमारी का शिकार हो गई और एक समय ऐसा आया जब दुनिया से अलगदा कहकर चली उनके जाने पर कई लोगों ने उन्हें श्रद्धांजली दी गाय का लता मंगेशकर ने उन्हें कहा कि मुझे अभी पता चला कि मेरी पसंदिदा एक्ट्रस साधना जी कात स् इश्वर उनकी आत्मा को शांती दे इतना ही नहीं आपको ये भी बता दें संजे खान के बारे में संजे खान ने कहा कि मैं उनसे मिलने नहीं गया क्योंकि मुझे मालूम था कि वो ठीक नहीं है उन्हें दावत देने की मेरी ख्वाइश अधूरी रह गई मैं उन्हें बीम पानिकी एक्ट्रेस हेलेन वहिदा रह्मान शम्मी आंटी और कई लोग मिला करते थे उनकी तब्यत पहले से खराब थी और पांच-शे कोट केस चल रहे थे जिसके चलते वह परिशान थी उन्होंने कभी अपना दुख हमसे साजा नहीं किया आशा पारेक ने ये भी कहा कि वह बहुत पॉपुलर थी उनका साधना कट मुझे आज भी याद है हम उनके घर ही जा रहे हैं पता रहें आपको कि साधना को मूँ के कैंसर की वज़ा से सरजरी की गई थी और बाद में उनका निधन हो गया बले ही साधना हमारे बीच मौझूद नहीं है लेकिन आज भी उनकी फिल्मों के जरीए हम उन्हें याद करते हैं आपने देखा यहां पर किस तरीके से साधना सिवदासनी ने फिल्मों में डेब्यू किया और धीरे धीरे वो सफलता के सीलियों पर चरती चलेगी लेकिन एक दोर ऐसा भी आया जब उन्होंने कई उतार चड़ाव का सामना किया फिल्म इंडेस्ट्री में उन्होंने अपनी धाग जमा ली थी तो वहीं परसनल लाइफ के चलते भी वो काफी सुर्कियों में रही जब उन्होंने शादी की तो अपनी शादी को लेकर भी रोका काफी चर्चा में रही उनके माता पिता उनसे नाराज हो गए थे जैसा कि हमने आपको इस रिपोर्ट के जरिये बताया और वहीं आपको ये भी बता दे जब उत दुनिया से अलगदा केहकर गई तो उनकी हालत बेहदी कंभी थी उनके दुनिया से जाने के बाद तमाम सेलिब्रिटीज पुदास हो गए थे मायूस हो गए थे कई लोगों की ख्वाइसें अधूरी रह गई थी जी हाँ जैसा की हमने आपको अपनी स्रिपोर्ट पे बताया वहीं आपको ये भी बता दें के साधना 74 साल की थी जब उन्होंने दुनिया को अलगदा केह दिया दरसल उन्हें कैंसर हुआ था और कैंसर की वज़ा से उनकी हालत बेहत कंभीर हो गई थी और फिर वो वक्त आया जब उन्होंने इस दुनिया को अलगदा केह दिया वेल फ्रेंट्स भले ही साधना हमारे बीच नहीं है लेकिन आज भी उनकी मौझूदगी देखने को मिलती है उनकी उन फिल्मों के जरिए उनकी दमदार एक्टिंग उनकी खूपसूरती आज भी सभी के दिलों में पसी हुई है बस सिर्फ उनकी तस्रीरों और उनकी फिल्मों के जरिए आप क्या कहते हैं साधना सिवधासनी को लेकर या आप हमारे कॉमेंट सेक्शन में बता सकते हैं पिल्हाल के लिए हम चलते हैं तब तक के लिए आप देखते रहें नेक्स्टनाइन न्यूस और हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर करना ना पूले